हलो दोस्तों वेलकम बैक टू अवर यूटूब चैनल दोस्तों आज हमारी जो वर्क सीट्स हैं वो रिपब्लिक डे से रिलेटर हैं क्योंकि बहुत ही जल्दी रिपब्लिक डे यानि की 26 जैनवरी आने वाला है तो बच्चे इस तिन के बारे में बहुत ही अच्छे से जाने इसलिए मैं वर्क सीट्स लेकर आई हूं तो चलिए देखते हैं वर्क सीट नमबर फर्स्ट इसमें कहरा है कलर दा गिवन फ्लैग इसमें एक फ्लैग दिया हुआ है जिसमें कलर करना है इसमें भी कुछ राइट है इंडियन फ्लैग है जैन ओरेंज वाइट एंड ग्रीन गर्वेदा ब्लू वहिल इना सेंटर इसमें जो फर्स ट्रिब है वो ओरेंज कलर से और फर्ड़ इस्ट्रिप यह ग्रें कलर से और यह जो मिदल वारी strip है इसे white color से बच्चे color करेंगे और इसमें यह जो circle दिया हुआ इसमें 24 इसमें lines इस तरह से draw करवानी है मैं बच्चों से इस तरह से वो draw करेंगे और इसमें color करेंगे next कह रहा है trace the given Indian map and write the sentence given below इसमें यह Indian map दिया हुआ है जिससे बच्चे trace करेंगे और वो हमारे Indian map को बनाना सीखेंगे इस तरह से बच्चे से इसके उपर इस तरह से trace करेंगे और इसमें जो नीचे sentence दिया हुआ है Republic Day 26 January means हमारी country में Republic Day मनाया जाता है 26 January को जो बच्चे इस line DV line में write करेंगे अब दोस्तों next work seat work seat number third इसमें कहरा है word search national symbols इसमें national symbols दिये है national flower, bird, animal, game and fruit और ये जो box दिया हुआ है इसमें जो letter दिये हुआ है इसमें हमको ये word search करने है तो बच्चे ये word search करेंगे इसके बाद इन्हें learn करेंगे अब देखिए national flower national flower क्या होता है lotus तो अब हमें इसमें search करना है lotus तो ये रहा हमारा lotus इस तरह से हम इसे एक डिपे में pack कर देंगे फिर देखे national bird नेशनल बर्ड है पिकॉक आब इसमें पिकॉक सर्च करेंगे तो ये रहा पिकॉक इसे भी हम एक box के अंदर pack कर देंगे फिर है national animal tiger ताइगर कहा है बच्चों ताइगर ये रहा ताइगर फिर है national game hockey national game hockey कहां पर है HOCKEY ये रहा होकी इसे भी हमें एक डपे में pack कर देंगे फिर है national fruit mango ये रहा mango तो दोस्तों जो ये जो आज की हमारी workseats थी इनसे जानेंगे हमारी बच्ची national flag national symbols और Indian map के बारे में तो दोस्तों हमारी workseats आपको कैसी लगी हमें comment box पर comment करके जरूर बताईए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like करें और इसे share करें और दोस्तों हमारे चैनल को जल्दी से subscribe कर लें और bell icon प्रेश करना बिलकुल न भूले ताकि हमारे latest वीडियो की notification आपको तुरंत मिल सके और दोस्तों ये जो workseats हम आपकी बच्चों के लिए लाते हैं इसकी PDF की link आपको description box में दी गई है आप टाउनलोड करके आसानी से अपने बच्चों से ये workseats solve करवा सकते हैं फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई